हेलो गाइस शुरू करते हैं एक नई सुभा के साथ, एक नई उमंग के साथ, एक नई जोस के साथ मैं हूँ अभी हाई स्कूल कटोरिया में फिल्ड के मैदान पे मैं अभी आपको दिखाने के लिए आया हूँ क्रिकेट पीच के मैदान को और यहां पे भारी भारी सो रही है जिसकी वज़ा से पीच का मैदान लवा लब पानी से भरा हुआ है कल साम से या कल दोपर से ही यहां पे भारी सो रही है जिसकी वज़ा से यहां का फूरा फिल्ड पानी से लवा लब भरा हुआ है हम आपको कुछी तेर में फिल्ड का मौएना करके बताएंगे कि फिल्ड का क्या हाल चाल है आप वीडियो के अंज तक बने रहें अगर आप नए इस चैनल पे आए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों और आप अगर पुराने वीवर्स हैं तो हमारे वीडियो को देख करके थमनेल जरूर पर प्रेस कर दें और कॉमेंट करके जरूर बता दें कि हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा तो दोस्तों आप सबों को एक आप लोगों के लिए मैं एक सवाल लेके आया हूँ सवाल ये है क्या आप सब भी मेरी तरफ पानी में भीगना चाहते हैं और हाई स्कूल के मैदान को देखना चाहते हैं पीच का क्या हाल है तो चलिए अवह हम ग्राउंड पे उतर के आपको पीच का मोयना कराते हैं धन्यवा दोस्तों वीडियो के अंद तक आप बने रहेंगे हमें उमीद है कि आपको ये वीडियो अच्छा ही लगेगा अच्छा लगे तो दोस्तों कॉमेंट करना और लाइक करना ना भूलें क्योंकि आप ही के लाइक से और कॉमेंट से हमारा चैनल ग्रो करता है और दोस्तों ज्यादा अच्छा लगे तो सेयर करें अपने दोस्तों भाईयों को और उसे बताएं कि हाई स्कूल के मैदान में क्रिकेट का मैच होता है और यहां पे देख सकते हैं यह हमारा क्रिकेट का पीछ है यहीं पर किर्केट का मैच होता है और हम लोग यहीं पर खेला करते हैं तो दोस्तों अब हम चलते हैं ग्राउंड पर सब्सक्राइब होता हैं time to let go of all your fears and right stand up beside me don't you hide we can build a better place if we can just find a way then we can live a better day rise from the ashes from the anger from the war let's come together lift your spirit for the cause we should be equal should be living free all together one and all let's build a dream yeah you know you're a blogger in the background and then you have to do your home school and I'm a fan of the video I would like to comment comment section I'm a part of the video comment section चेक करेंगे और रिप्लाय देंगे आप लोग जो भी कहेंगे धन्यवाद दोस्तों